Good morning class, आप सभी का स्वागत है अपनी ये फ्री लेक्चर सीरीज है जिसमें हम civil engineering से रिलेटेड बच्चों के लिए जिनको इंग्लिश में ज़्यादा दिक्कत आती है, हिंदी और इंग्लिश मिक्स में करके पढ़ा रहे हैं, जिसमें आज हम टॉपिक चालू करने वाले हैं। एक टॉपिक बच्चों के मैसेज आया उसके आधार पर hydraulic machines. देखिए बेसिकली एक सब्जेक्ट है अपने पास fluid mechanics. Fluid mechanics की अगर बात करें तो fluid mechanics के दो पार्ट है, ठीक है। Fluid mechanics एक खुद फ्लूइड्स के बारे में जिसमें प्रेशर, मेजरमेंट और जितने भी अपने पास एक वो होता है मेजरमेंट वगैरह प्रेशर फ्लूइड से रिलेटेड, और दूसरा हमारे पास है इसका HM। HM का मतलब hydraulic machines, ठीक है। तो अगर आपको FM आती है या फिर कम आती है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको समझ सकते हो। आजकल सेंट्रल लेवल की जो एग्जाम्स है उनमें खूब आती है ये, तो आपको basic idea top to bottom हम इन लेक्चर सीरीज में देंगे hydraulic machine के। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। Hydraulic machine, सबसे पहले मशीन की बात कर ले। नाम से ही पता लग रहा है कि ऐसी मशीन है जो हाइड्रोलिक यानी कि पानी से या हाइड्रोलिक से रिलेटेड है, ठीक है। मशीन, देखिए hydraulic machine की बेसिक डेफिनेशन की अगर बात करें तो बेसिक डेफिनेशन होती है hydraulic machine वे मशीनें होती हैं, they are दो मशीन जो कि कन्वर्ट करती हैं। वैसे भी मशीन का काम क्या है, एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करना होता है, या एक एनर्जी का यूज करके फर्दर उसको दूसरी एनर्जी में प्रोड्यूस कर कर किसी यूजफुल कार्य के लिए यूज किया जाता है, वैसे भी आपको पता है, ठीक है। तो hydraulic machine होती क्या है, बेसिकली hydraulic machine वे मशीन होती है जो या तो hydraulic एनर्जी मतलब पानी के रूप में जो हमारे पास ऊर्जा है, पानी की प्रेशर फॉर्म में जो ऊर्जा है उसको यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करे, ठीक है। ऐसी मशीनों को टरबाइंस कहा जाता है, ठीक है। दूसरी प्रकार की मशीनों को भी hydraulic machine कहा जाता है, ऐसी जिनको हम मैकेनिकल एनर्जी दें और वो उसको वाटर की पावर के रूप में, वाटर को प्रेशर के रूप में बदल दें, उनको हम Pumps कहते हैं। बेसिकली मोटा मोटा हमारी बुद्धि में बैठी बात तो दो प्रकार की मशीन हुई। एक तो पानी के पास ऊर्जा है, पानी के पास ऊर्जा है, उस ऊर्जा का उपयोग करके हम हमारी मशीन को घुमाकर मैकेनिकल एनर्जी में मैकेनिकल वर्क प्रोड्यूस करते हैं, इनको टरबाइन। और जिनमें हम बिजली का बटन दबा के मैकेनिकल एनर्जी देकर उसको फर्दर हम वाटर पावर के रूप में ऊर्जा करते हैं। जैसे आपके घर का जो मोटर होता है, पानी की जो मशीन होती है, वो करती क्या है, आपने इलेक्ट्रिकल एनर्जी से मैकेनिकल एनर्जी दी और मैकेनिकल एनर्जी को फर्दर उसने आपके ऊपर वाली टेरेस पर क्या पहुंचा दिया, पानी को हाइड्रोलिक एनर्जी के रूप में ऊपर पहुंचा दिया, ठीक है। सबसे पहले हम टरबाइन पढ़ेंगे, ठीक है। अगर टरबाइन की भी बात करें तो टरबाइन के हमारे तीन प्रकार की टरबाइन हमारे कोर्स में, जिनका हमको SSC JE या ES के लिए भी अगर बात करें तो ये तीन ही टरबाइन पढ़नी होती है। एक तो हमारे पास पढ़ेंगे Pelton wheel, Pelton wheel. इसके अलावा हमारे पास फ्रांसिस टरबाइन। दूसरा हमारे पास फ्रांसिस के अलावा जो टरबाइन हमको पढ़ी है वो पढ़नी है कैप्लान टरबाइन। ठीक है, पेल्टन व्हील क्या होती है, फ्रांसिस कैसे होती है और कैप्लान क्या होती है, ये किस सिद्धांत पर कार्य करती है और किस तरीके से वर्क करती है, वो हम बेसिकली देखेंगे एक एक करके। पहले इंट्रोडक्शन में आए। ऐसे ही अगर Pumps की बात करें तो Pumps में भी हमारे पास तीन पंप बेसिकली पढ़ेंगे हम, जिसमें सबसे पहला है सेंट्रीफ्यूगल पंप, दूसरा हम पढ़ेंगे रेसिप्रोकेटिंग पंप, और तीसरा हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे air lifting pump, air lift pump. ठीक है, एयर लिफ्ट पंप मतलब जो सीवेज वगैरह, सीवेज जो होता है गाढ़ा लिक्विड होता है जिसमें ठोस कण भी हो सकते हैं, उसको पंप आउट कैसे किया जाता है, रेसिप्रोकेटिंग पंप और सेंट्रीफ्यूगल पंप। बेसिकली आपने जो पंप के नाम से हम जानते हैं मोटर को, रेसिप्रोकेट वो कौन सा पंप होता है, सेंट्रीफ्यूगल पंप। और जो हैंड पंप वगैरह जो होते हैं वो कुछ सिद्धांत पर काम करते हैं, रेसिप्रोकेटिंग पंप। और जो सीवेज वगैरह को लिफ्ट करने के काम आते हैं या हाई डेंसिटी लिक्विड को लिफ्ट करने काम आते हैं, उनको बोलते हैं एयर लिफ्ट पंप। एक एक करके देखेंगे, पहले बेसिक पे आ जाए। ठीक है, तो सबसे पहले वाली मशीन पढ़ रहे हैं हम टरबाइन। ठीक है, अगर टरबाइन की अगर आप बात करो तो टरबाइन के बारे में अगर जाने तो हमारे पास पहले ऊर्जा होनी चाहिए, किसके रूप में, वाटर के रूप में ऊर्जा होनी चाहिए। तो वाटर के रूप में ऊर्जा होनी चाहिए, उसके लिए मैंने आपके लिए पहले से ही समय सेव करने के लिए पहले से एक डायग्राम बना दिया, परंतु इसमें से कई क्वेश्चन है जो ऑब्जेक्टिव में आपको आने चाहिए। तो ये हमारे पास क्या है, general layout plan of hydro electrical power plant, hydro electric power plant. ठीक है, चलिए हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट के बारे में अगर देखें तो इसमें कुछ एलिमेंट होते हैं जिनके बारे में हमको पता होना चाहिए। सबसे पहले तो एक डैम कंस्ट्रक्ट किया जाता है। इरिगेशन में आप खूब अच्छे से पढ़ सकते हो कि डैम की साइट कैसी होती है, कहां पर डैम को बनाया जाता है, किस प्रकार से बनाया जाता है, कौन कौन से डैम होते हैं। बेसिकली जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट होते हैं उनके लिए जो डैम बनते हैं वो ग्रेविटी डैम होते हैं, और अर्थन डैम जो होते हैं वो उनके लिए किया जाता है इरिगेशन पर्पज के लिए। तो अर्थन डैम जो होता है वो हमारे पास बेसिकली इरिगेशन प्रोजेक्ट में काम आता है, इरिगेशन पर्पस के लिए काम आता है। जबकि आपको अगर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बनाना है तो आपको ग्रेविटी डैम ही बनाना पड़ता है। ये हाई डैम होता है, हाई हाइट तक होते हैं, जिनमें 300 350 मीटर तक भी पानी को स्टोर किया जा सकता है। ठीक है, तो बेसिकली डैम का जो वर्क होता है वो वाटर को स्टोर करने के काम में आती है। ये बेसिकली वाटर को स्टोर करने के काम में आती है। ठीक है, dam to store water, it is used to store water. High head पर वाटर को स्टोर करने के काम में आती है। इसमें जो हेड होता है पानी का उसको ग्रॉस वाटर लेवल बोलते हैं, इसको ग्रॉस हेड बोलते हैं वाटर का, ग्रॉस हेड ऑफ वाटर। इस पानी को पेन स्टोक की मदद से, पेन स्टोक एक पाइप है, पेन स्टोक एक पाइप है जो लार्ज डायमीटर पाइप है, लार्ज डायमीटर पाइप होता है जिसकी मदद से उसको हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में पानी को ले जाया जाता है, ऊर्जा वाली पानी को। हाई डायमीटर का पाइप होता है, काफी कई किलोमीटर लंबा भी हो सकता है, जो प्रोजेक्ट की जो हमारी टरबाइन जहां इंस्टॉल है वहां तक लेके आते हैं, ठीक है। इसके बाद बेसिकली करते क्या है वो आप देखिए, जो पेन स्टोक पाइप है इससे एक नोजल कनेक्ट होती है इसके आउटलेट एंड पर। नोजल का काम क्या होता है? नोजल बेसिकली एक इक्विपमेंट है जिसका उपयोग किया जाता है कि पूरी की पूरी प्रेशर एनर्जी जो है, जो प्रेशर एनर्जी है वो उसको हाई वेलोसिटी के रूप में कन्वर्ट कर देती है। और जो वेलोसिटी होती है वो भी होती है √2GH, जो भी हैच अपने पास अवेलेबल होता है वो। परंतु एक बात आपको एफएम से पता है कि यदि एक स्थान से दूसरे स्थान पर पानी पाइप में बह रहा है तो उसमें कुछ लॉसेज होंगे, माइनर लॉसेज भी होते हैं और फ्रिक्शन लॉसेज भी होते हैं। मैक्सिमम जो लॉस होते हैं वो फ्रिक्शन लॉसेज होते हैं। तो जितनी पावर एनर्जी पानी के पास जब हमारे पास ग्रॉस हेड पर थी, तो जैसे ही वो कहां पर पहुंचेगा, नोजल पर पहुंचेगा, तो उसके पास उतनी ऊर्जा नहीं बचेगी, उसमें कुछ ऊर्जा का लॉस हो जाएगा, कुछ ऊर्जा का लॉस हो जाएगा। फ्रिक्शन में जो मेजर लॉस जो होता है वो तो होगा ही होगा, ठीक है। तो फ्रिक्शन लॉस होगा। तो हमारे पास जब नोजल की बात करें तो यहाँ पर जब नोजल से वेलोसिटी ऑफ फ्लो निकालना हो, सीवी से गुणा और करते हैं, आपको पता होगा, एच नेट निकालना होता है। एच नेट होता है, एच नेट क्या होता है? एच नेट बेसिकली होता है ग्रॉस हेड में से आपको फ्रिक्शन लॉस घटाना होता है। फ्रिक्शन लॉस आप एफएम में पढ़ के आ चुके हो, डार्सी विसिबैक इक्वेशन जो आपको सबको पता होगी, नहीं पता हो तो मैं लिख रहा हूं कि फ्रिक्शन लॉस जो होता है पाइप में वो होता है FLV square upon में 2GD, FLV square upon में 2GD, ठीक है। तो थोड़ा सा खोज पोज ना करके आपको ये आता है, डायमीटर ऑफ पाइप होता है, ये फ्रिक्शन कोफिशिएंट होता है, ठीक है, ये सॉरी फ्रिक्शन फैक्टर होता है, ये लेंथ है पाइप की, ये वेलोसिटी ऑफ फ्लो है और ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है। चलिए आ जाते हैं। तो हमारे पास जो वाटर ऊर्जा थी वो हम पेन स्टोक की मदद से कहां तक गया, नोजल पर। नोजल पर ग्रॉस हेड नहीं रहता, कुछ कम रहता है, ठीक है। ये नोजल जो होता है, जैसे ही नोजल से पानी टकराता है we velocity से, तो टरबाइन के जो ये वेन होते हैं जिन पर पानी टकराता है वो घूमना चालू हो जाते हैं। और बेसिकली जो टरबाइन की शाफ्ट होती है, टरबाइन की जो शाफ्ट होती है वो भी घूमना चालू हो जाती है, टरबाइन की शाफ्ट भी घूमना चालू हो जाती है ब्लेड पर, ठीक है। तो हमको पढ़ना क्या क्या है वो देखना है। तो वेन पर जब टक्कर होती है जेट की, तो इंपैक्ट ऑफ जेट का नाम का एक चैप्टर है, वो बेसिकली आपको पता होना चाहिए, उसके बारे में देखेंगे हम, ठीक है। जैसे ही ये आपके यहाँ शाफ्ट घूमती है तो क्या होगा, ये अपने पास जनरेटर से कनेक्ट होती है और वहां से हमारे पास इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट कर ली जाती है, जो कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का मतलब है। हमारा सिविल इंजीनियर का मतलब इतना है कि हमारा पानी आए और ये टरबाइन कैसे बने उस तक है, उसके बाद मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वाले जाने, ठीक है, ठीक है। तो बेसिकली हम यहीं तक ही कंफाइन रहेंगे। जैसे ये पानी टकराता है अपना काम कर देता है ऊर्जा को, और पानी को बाहर निकालने के लिए पावर प्लांट से वापस से बाहर निकालने के लिए और वापस से रिजर्वायर नहीं नदी में वापस से डालने के लिए एक युक्तियां होती हैं, छोटी छोटी चैनल्स होती हैं लंबी, जिनको बोलते हैं टेल रेस, ठीक है। और टेल रेस में जो पानी की एनर्जी है उसको बोला जाता है टेल रेस रेवल।
उनको बोला जाता है टेल रेस लेवल। ठीक है, तो टेल रेस लेवल और डैम के अंदर जो मैक्सिमम वाटर का लेवल है उनके बीच का जो वाटर की एनर्जी है, बेसिकली यही सी ऊर्जा का हमने उपयोग किया और इसको ही बोला जाता है ग्रॉस हेड। तो पानी का जो ये लेवल होता है ये और टेल रेस लेवल के मध्य जो डिफरेंस होता है उसको बोला जाता है ग्रॉस हेड। नेट हेड किसको कहा जाता है? ग्रॉस हेड में से किसको हटा दिया जाए, आपके पास फ्रिक्शन लॉसेस को अगर हटा दिया जाए तो उसको क्या कहा जाता है? ग्रॉस हेड कहा जाता है। ठीक है, तो ये हमारा मोटा मोटा जो है एक जनरल आइडिया है हमारे पास ये है। तो हो क्या रहा है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में, इसकी कुछ बातें अगर देखें तो ये ग्रॉस हेड कैसे निकालते हैं ये आपको समझ आया। पर ग्रॉस हेड की एक और बेसिक क्वेश्चन है जो आपको आना चाहिए, नोट में आप लिख भी सकते हो इसको पॉज करके, कि जो ग्रॉस हेड है तब नापा जाता है, ये तो आप कह सकते हो किसके बीच में, डिफरेंस बिटवीन टेल रेस और ग्रॉस लेवल जो अपना डैम में है ये। परंतु ग्रॉस हेड की जो गणना की जाती है वो जब की जाती है जब नो फ्लो कंडीशन हो, it is calculated no flow condition, no flow condition जब अपने पास कोई भी पानी ना बह रहा हो टरबाइन में। एक चीज और है, आप बुक्स को उठाएंगे तो यहाँ पर एक टैंक और दिखाया जाता है, ओपन टैंक, इसको सर्ज टैंक बोला जाता है। सर्ज टैंक, सर्ज टैंक का बेसिकली उपयोग क्या होता है, यहाँ नोजल पर जो वाल्व लगा होता है, गेट वाल या स्लूज वाल्व लगा होता है, अगर इसको बंद कर दिया जाए, कभी भी मेंटेनेंस करनी हो तो बंद कर दिया जाए तो क्या होगा, वाटर हैमर की समस्या उत्पन्न होती है। तो वाटर हैमर की प्रॉब्लम को रिड्यूस करने के लिए या फिर वाटर हैमर की प्रॉब्लम को काउंटर बैलेंस करने के लिए सर्ज टैंक भी लगाए जाते हैं पेन स्टॉक पाइप में, ठीक है, या एयर प्रेशर रिलीफ वॉल भी लगाए जाते हैं और सर्ज टैंक भी लगाए जाते हैं, ठीक है। इनके बारे में आप एफएम में ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हो। तो ये हमारा बेसिक बेसिक आइडिया है। तो ये जो पहले लेक्चर में हमने आज क्या सीखा, हमने ये सीखा कि जनरल आइडिया देखा कि हाइड्रोलिक मशीन्स में मशीन होती क्या है। दूसरा, सबसे पहली टरबाइन ले ली, टरबाइन में बेसिकली कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं, टरबाइन के अंदर क्या होता है वो तो अभी देखेंगे तीनों टरबाइन के बारे में, परंतु बेसिकली आइडिया लगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो कुल मिलाकर अगर जनरल आपके पास आइडिया है तो आपके पास क्या था टरबाइन के केस में, in case of turbine हमारे पास क्या थी, वाटर पावर थी, पानी की प्रेशर के रूप में ऊर्जा थी, उसको हमने वेन से टकराया, रनर से टकराया जेट के रूप में नोजल की सहायता से, और रनर पावर में कन्वर्ट कर दिया। और वो रनर पावर फर्दर शाफ्ट से कनेक्ट थी, तो उस रनर पावर से शाफ्ट से कनेक्ट थी तो वो शाफ्ट पावर में कन्वर्ट हो गई। तो बेसिकली हुआ क्या, और टकरा के टेल रेस के थ्रू वापस से स्ट्रीम में, रिवर स्ट्रीम में मिला दी गई, ठीक है। तो बेसिकली ये वाला पॉइंट हुआ और ये वाला पॉइंट हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है एफिशिएंसी ऑफ टरबाइन।
Efficiency of turbine, efficiencies of क्या कह सकते हैं इसको, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में जो प्लांट में एफिशिएंसी डिफाइंड होती है वो होती है बेसिकली चार होती है, उनमें से तीन इंपॉर्टेंट है हमारे। एक तो यहाँ के बीच में हुआ है, तो आपकी एफिशिएंसी की जनरल डेफिनेशन आपको क्लियर है क्या होती है। एफिशिएंसी जो होती है वो होती है आउटपुट बटा में इनपुट, ठीक है। आपने कितना काम किया, कितना इनपुट दिया और कितना आपको मिला, ठीक है। तो वाटर पावर थी और रनर पावर मिली, तो इनके बीच में जो एफिशिएंसी होती है उसको बोला जाता है अपने हाइड्रोलिक एफिशिएंसी। रनर पावर और शाफ्ट पावर के बीच में जो घटना घटित हुई उसके बीच में जो एफिशिएंसी डिफाइंड होती है वो मैकेनिकल एफिशिएंसी होती है। और वाटर पावर और शाफ्ट पावर के बीच में जो होती है उसको बोलते हैं ओवरऑल एफिशिएंसी। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि हाइड्रोलिक एफिशिएंसी, तो हाइड्रोलिक एफिशिएंसी क्या होती है? हाइड्रोलिक एफिशिएंसी की अगर बात करूं, आउटपुट, आउटपुट के नाम पे क्या मिला? रनर पावर। इनपुट के नाम पे क्या दिया आपने? वाटर पावर, ठीक है। ऐसे ही अगर मैकेनिकल एफिशिएंसी की मैं बात करूं तो मैकेनिकल एफिशिएंसी में आउटपुट में क्या मिला आपको? शाफ्ट पावर, और इनपुट में क्या किया? Runner power. Impact of jet में देखेंगे कि वाटर पावर इतनी थी तो जब वो टक्कर होती है तो उसमें कितनी रनर पावर उत्पन्न होती है। तो इंपैक्ट ऑफ जेट में हम अगले चैप्टर्स में ये सीखेंगे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं मैकेनिकल एफिशिएंसी। और ओवरऑल क्या हुआ? ओवरऑल ये हुआ कि आउटपुट में आपको मिला क्या? शाफ्ट पावर, और इनपुट में आपने दिया क्या? Water power. Water power दी आपने, इसका मतलब ओवरऑल एफिशिएंसी ये होगी। इसका एक क्वेश्चन भी आता है जहां आप नोट डाल सकते हो, अगर आप ध्यान से देखो ओवरऑल एफिशिएंसी होता है, इसको मैं ऊपर भी रनर पावर से इंटू कर दूं और नीचे भी रनर पावर से इंटू कर दूं, तो ये कहीं देखा देखा लग रहा है एसपी बटे आरपी, एसपी बटे आरपी को क्या कह सकते हैं? Mechanical efficiency. और ये कहीं देखा देखा लग रहा है आरपी बटे एमडब्ल्यूपी, इसको क्या बोल सकते हैं? हाइड्रोलिक एफिशिएंसी, ठीक है। तो बेसिकली ये जो एफिशिएंसी है, ये एफिशिएंसी ओवरऑल एफिशिएंसी है, दोनों एफिशिएंसी का मल्टीप्लाई होती है, ठीक है। इसके अलावा एक और एफिशिएंसी होती है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। जब टरबाइन से पानी टकराता है तो पूरा नहीं टकरा पाता, उसका कुछ लॉस हो जाता है डिस्चार्ज का, उसको वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी बोला जाता है, ठीक है। परंतु ऑब्जेक्टिव पेपर के हिसाब से ये अपने पास तीन एफिशिएंसी जो आपको कम से कम आनी चाहिए, ठीक है। तो ये था आज आपका जनरल इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे बढ़ेंगे हाइड्रोलिक मशीन्स के बारे में। Thank you.